देखो, फिल्में आती हैं, रिलीज होती हैं, चली जाती हैं। उसमें से कुछ फिल्में सुपरहिट हो जाती है तो कुछ फिल्में फ्लॉप हो जाती है। उसी में से एक दो ऐसी भी फिल्में होती है जिसको दर्शक बरसों तक याद रखते हैं। उसी तरह की फिल्म आज रिलीज किया गया है और उस फिल्म का नाम है shaitaan. बात करें इस फिल्म के बारे में तो इस फिल्म में वो सारी चीजें हैं जिसको दर्शक देखना पसंद करते हैं। शानदार कंटेंट, उम्दा एक्टिंग और लाजवाब म्यूजिक। इस फिल्म का टाइम लेंथ दो घंटे के करीब है, लेकिन जब आप इस फिल्म को देखना शुरू करोगे ना तो आप यार सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि काश ये फिल्म और थोड़ी लंबी होती। अब बात करते हैं इस फिल्म के एक्टर और एक्ट्रेस के परफॉर्मेंस के बारे में। और मैं जब इस फिल्म को देखा ना तो ये देखने के बाद मैं यही कहूंगा कि भाई शानदार वाला एक्टिंग किया गया है इस फिल्म में सभी एक्टर और एक्ट्रेस के द्वारा। अजय देवगन सर के बारे में सबको पता है कि वो कितने शानदार एक्टर हैं। उसके बाद एक्ट्रेस ज्योतिका मैम भी आ, बेहतरीन एक्टिंग करते हुए दिखाई दे रही है इस फिल्म में। उसके बाद जो एक्टर और एक्ट्रेस बच गई हैं उनमें से एक का नाम है जानकी बोडीवाला और सबके चहीते आर माधवन सर। इन दोनों ने जो किया है ना वो दर्शक बरसों तक याद रखने वाले हैं। ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी ने अजय देवगन को टक्कर दिया है एक्टिंग के मामले में, क्योंकि आज से पहले कोई भी एक्टर एक्टिंग के मामले में अजय देवगन सर को कभी भी चुनौती नहीं दे सकता है। लेकिन जो आर माधवन सर ने किया है ना, आप ये कह सकते हो उनकी एक्टिंग देखने के बाद कि एक्टिंग के मामले में तो टक्कर दिया ही दिया है, और इस अकेले बंदे ने सबका तेल निकाल के रख दिया एक्टिंग के मामले में। क्या खतरनाक वाला एक्टिंग आर माधवन के द्वारा किया गया है। अगर आर माधवन सर ने इस फिल्म को खुद देखा होगा ना तो उन्होंने ये महसूस जरूर किया होगा कि उन्होंने अपनी कैरियर की अब तक की सबसे बेहतरीन एक्टिंग किया है इस फिल्म में, और उनको भी ये फिल्म बरसों तक याद रहने वाला है। अब बात करते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में। तो पूरी कहानी तो यार मैं बताऊंगा नहीं क्योंकि वो स्पॉइलर हो जाएगा, आप लोग फिल्म जाओगे नहीं देखने के लिए, और ये फिल्म हॉल में जाओ काफी मजा आएगा इस फिल्म को देखने में। तो थोड़ा बहुत आपको बता देता हूँ। कहानी की शुरुआत होती है अजय देवगन के पूरे परिवार से, जो अपने परिवार के साथ काफी खुश है, एक दूसरे के साथ काफी मजे कर रहे हैं। वो घूमने के लिए अपने फार्म हाउस जाते हैं, वहां उनकी मुलाकात होती है आर माधवन सर के साथ, और वहीं से जो शुरू होता है ना मौत का खेल कह लो, जबरदस्त वाला यार वहां पे नाटक शुरू होता है, खतरनाक वाला ड्रामा शुरू होता है। कुछ ऐसा आर माधवन सर के द्वारा अजय देवगन की जो बेटी होती है उनको खिला दिया जाता है और उसी के बाद वो एक्ट्रेस पूरे वश में आर माधवन सर की हो जाती है। उसके बाद आर माधवन सर जैसा कहते हैं वैसा ही वो लड़की करती है। वो कहते हैं चाय पत्ती खा लो, वो चाय पत्ती खा जाती है। वो कहते हैं कि चाकू लेकर के इसको घोंप दो, वो भी तैयार हो जाती है। अपने भाई का सर फोड़ दो, वो भी फोड़ देती है। वो यहाँ तक भी कहता है कि अपने बाप को थप्पड़ मारो, तो लगा के एक थप्पड़ दे देती है। तो आप समझ सकते हो कि वो कितना हद तक वश में आ चुकी है आर माधवन सर के। अब ये सब क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे भी एक शॉकिंग वाला कहानी है। अब ये कहानी क्या है ये तो जब आप फिल्म देखने जाओगे ना तभी पता चलेगा। और इसका जो क्लाइमैक्स सीन शूट किया गया है, भाई ये फिल्म ऐसी फिल्म है कि जब अजय देवगन सर को आप देखोगे तो क्योंकि उनका ओहदा इतना बड़ा है, आप लोगों ने उनको सिंघम में देखा है और खतरनाक खतरनाक वाले एक्शन करते हुए देखा है, लेकिन जब आप ये फिल्म देखोगे ना तो आपको दृश्यम के भी याद आने वाली है। उसके बाद ये फिल्म में उन्होंने जो किया है ना, एक बेबस लाचारता का जो किरदार उन्होंने निभाया है ना भाई, यही एक एक्टर की निशानी होती है। क्योंकि उनको पता है कि उनकी उम्र अब जैसे जैसे ढल रही है, वो एक ऐसे एक्टर का किरदार नहीं निभा सकते हैं जो एक यंग लड़की के साथ प्यार मोहब्बत का खेल खेल। उनको ये पता चल चुका है कि इसी टाइप की फिल्म दर्शक देखना पसंद करते हैं और दर्शक उसको पचा भी पाते हैं कि हाँ ये अपने एज के साथ जस्टिफाई कर रहे हैं। तो उन्होंने भी इस फिल्म में अपने से ज़्यादा, क्योंकि वो इतने बड़े एक्टर हैं, फिर भी अपने से ज़्यादा किसी को ज़्यादा सीन अगर दिया है तो वो है आर माधवन सर ने, और उन्होंने निराश बिल्कुल भी नहीं किया। अपने शानदार एक्टिंग से अजय देवगन सर को भी उन्होंने एक्टिंग के मामले में इसमें मात देने का काम किया है। और लास्ट में आपको कुछ ऐसा भी देखने को मिलेगा जिसको देखने के बाद आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाओगे कि शैतान टू भी आने वाला है। अब बात करते हैं इस फिल्म के डायरेक्टर के बारे में, तो डायरेक्टर विकास बहल हैं और उन्होंने भी अच्छा काम किया है, यार काम किया ही है, इसलिए तो इतने बेहतरीन एक्टिंग आपको देखने को मिल रहा है। क्योंकि एक डायरेक्टर ही भाई एक्टर से एक्टिंग करवा लेता है और उन्होंने खूब एक्टिंग करवाया है सभी एक्टरों से। इसके प्रोड्यूसर भी अजय देवगन है और ज्योतिका देश पांडे हैं, तो पैसे की कोई दिक्कत ही नहीं थी। म्यूजिक अमित त्रिवेदी का है, लिरिक्स कुमार का है, काफ़ी अच्छे लिरिक्स भी आपको देखने को मिलेंगे, म्यूजिक भी आपको शानदार वाले हैं इसमें। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो देख करके आप लोगों को काफ़ी मजा होगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे अभी अभी आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊंगा सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास आएगा। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। जय हिंद।